नमस्कार किसान साथियों, आपका एक बार फिर से स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। तो आज की वीडियो में बताएँगे super seeder के बारे में। ये एक ऐसी मशीन है जिसमें कई काम एक ही मशीन कर सकती है, मतलब एक मशीन काम अनेक। इससे कौन कौन से बीज की बिजाई कर सकते हैं, पूरी डिटेल से चर्चा करेंगे कि इसमें कैसे कैसे खाद की मात्रा और बीज की मात्रा को एक निर्धारित किया जा सकता है। तो फिर करते हैं वीडियो को शुरू। ये आप देख पा रहे हैं कि एक में खाद और एक में गेहूँ का बीज हमने डाल रखा है। ये पाइपलाइन दोनों के लगे हैं, खाद के और बीज के दोनों के अलग अलग लग रखे हैं। ये इस तरह से आप देख रहे हैं, ये इसमें एक में गेहूँ और एक में बीज लगातार आ रहा है। इसकी सबसे अच्छी बात यह है कि इसमें बीज की मात्रा और खाद की मात्रा बिल्कुल बराबर ही पड़ती है। इस तरह से इस तरह से बिल्कुल बराबर मात्रा में बीज पड़ रहा है। इस तरह से इसकी सबसे ख़ास बात ये बता दें कि इसमें बीज की मात्रा बहुत कम पड़ती है। इस तरह से ये बीज आ रहा है नली से। इसको super seeder नाम से जाना जा सकता है। ये आप देख पा रहे हैं गियर लगा हुआ है। इससे हम बीज की और खाद की मात्रा को निश्चित करते हैं कि हमें कितनी मात्रा खेत में डालनी है। ये देख रहे हैं आप, बिल्कुल एक बराबर खेत हो गया है। इसमें कोई पाटा लगाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि इसमें इधर साइड बिजाई हो चुकी है। आगे की तरफ इसमें रोटावेटर लगा हुआ होता है और पीछे की तरफ इसमें ये सीडर होता है। इस तरह से आगे रोटावेटर अपना काम कर रहा है, बिल्कुल मिट्टी को मतलब अच्छी तरह से भुरभुरा करता है। पीछे ये आप देख रहे हैं ये पाटा का काम कर रहा है, मतलब बिल्कुल मिट्टी को भुरभुरा करने के बाद में एक बराबर पूरे खेत में, जहाँ कहीं पे अगर मिट्टी की मात्रा ज़्यादा है या ऊँचा है उसको बिल्कुल लेवल कर देता है। लेवल करने के बाद क्या है, इसमें जो नमी की मात्रा है वो बनी रहेगी, ऊपर से जो भी इसमें दरार वगैरह है वो सब बंद हो जाएगी। इस तरह से बिल्कुल एक बराबर खेत हो गया है। ये बहुत ही अच्छी मशीन है, super seeder नाम से जाना सकता जाना जाता है। इसकी सबसे ख़ास बात यह है, अगर धान की कटाई के बाद में हम सीधी बिजाई करना चाह रहे हैं गेहूँ की या फिर किसी और फसल की, तब भी इसको आसानी से कर सकते हैं ऐसे ही जीरो ट्रेनिंग पे, बिना निराई गुड़ाई मतलब खुदाई के कुछ या मिट्टी पलट हल्की करने की कोई ज़रूरत नहीं है, सीधे इसकी हम बिजाई कर सकते हैं। इसकी सबसे बात खास ये है कि इसमें सभी पार्ट को हम आसानी से अलग अलग कर सकते हैं। नली को अलग निकाल दें, रोटावेटर को अलग कर सकते हैं और इसका सीडर है उसको अलग कर सकते हैं और उस फिर से इसको लगा के एक में ही काम कर सकते हैं। अगर हमें रोटावेटर की ज़रूरत है तो रोटावेटर ही चला सकते हैं, दोनों को अगर साथ में चलाना है तो दोनों को चला सकते हैं।
इसमें रोटावेटर आगे अच्छा काम कर रहा है, पीछे ये दोनों नली आई हुई हैं। इसमें एक में गेहूँ और एक में खाद की मात्रा बराबर मात्रा में गिर रही है। यहाँ पे कुछ मिट्टी ज़्यादा है, इसको ये बराबर कर देता है। इसमें दोनों साइड से स्प्रिंग लगे हुए हैं, जहाँ पे जैसी ज़रूरत होती है उसी हिसाब से इसको कर देता है। तो हम आपको दिखा रहे हैं श्री राम कंपनी का 303 गेहूँ लगा रहे हैं हम। काफ़ी अच्छी वैरायटी है ये श्री राम का 303। बीज खरीदने से पहले ये ज़रूर देख लें इसमें बारकोड स्कैनिंग करके कि ओरिजिनल है या नहीं। इससे हमारे किसान भाइयों को ये रहेगा कि धोखा होने से बच जाएगा। तो सभी किसान भाई जागरूक बने, तभी कुछ होगा अच्छा। चालीस किलो की पैकिंग में आता है। ये पछेती और अगेती दोनों के लिए अच्छी मानी गई है, अच्छा उत्पादन भी देती है। इसमें क्या है, अगर जैसे अगेती में बीज डालें तो चालीस से बयालीस किलो और पछेती के लिए अड़तालीस से पचास किलो बीज डालना पड़ता है एक एकड़ के, एक एकड़ के लिए। इसमें आपको रोटावेटर दिखा दें। ये आगे की साइड में रोटावेटर लगा हुआ है। ये रोटावेटर जिसको जब चाहें तो हम अलग कर सकते हैं इसको आसानी से। पीछे की तरफ़ ये सीडर लगा हुआ है, जिसमें एक में गेहूँ और एक में खाद है। ये बराबर मात्रा में नली से आती रहती है। पीछे ये पाटा लगा हुआ है, बराबर करता है और दोबारा से इसमें पाटा लगाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती है। ये नली आई हुई है, ये तवा टाइप के दोनों हैं जो इसके बीच में सीड गिरता है, बीच में खाद गिरती है। इसको कंपाइन वाले खेत में आसानी से इसको चला सकते हैं। रोटावेटर इसी में लगा होता है, कोई दिक्कत नहीं है, अच्छा बिजाई भी अच्छी हो जाती है। और इससे उत्पादन बहुत अच्छा देखने को मिला है, क्योंकि बराबर मात्रा में बीज पड़ता है, किसी भी तरह की कोई समस्या नहीं आती है। इसमें एक गियर लगा होता है जिससे हम अपनी बीज की मात्रा को निश्चित कर सकते हैं।